बीते साल फरवरी के उस पल को याद कीजिए जब नासा ने सफलतापूर्वक अपने पर्सिवरेंस रोवर को मंगल ग्रह पर उतार दिया था। इस घटना ने अंतरिक्ष में दिलचस्पी रखने वाले हर शख्स को उत्साह से भर दिया। पिछले पंद्रह महीने से ये रोवर थोड़ा व्यस्त था, या कहें कि घूम-घूम कर बहुत सारी खोजबीन कर रहा था, और अब वो मिशन के सबसे अहम पड़ाव के लिए तैयार है, जो है जीवन की खोज। देखिए बीबीसी साइंस एडिटर रेबेका मोरेल की रिपोर्ट।
Seeing significant deceleration.
ये वही मिशन है जिसने शुरुआत में ही सबको हैरान कर दिया था, जब नासा के पर्सिवियरेंस रोवर की मंगल ग्रह की सतह पर उतरने की असली तस्वीरें दुनिया ने पहली बार देखी थी। बीते एक साल में इस रोवर ने सेल्फी लेकर मंगल ग्रह का वो रूप दिखाया जो पहले कभी नहीं देखा गया था। अब पर्सिवियरेंस अपने मिशन के सबसे अहम पड़ाव के लिए तैयार है, जीवन की तलाश, और वो वहां पहुंच चुका है जहां इसके मिलने की सबसे ज्यादा संभावना है।
Uh, mostly in orbiter images.
मैं सालों से इस रिवर डेल्टा को देख रही थी। मैंने ज्यादातर इसे ऑर्बिटर तस्वीरों में देखा है और अब आखिरकार हम इसके एकदम सामने हैं और सभी संकेत इस ओर इशारा करते हैं कि साढ़े तीन से चार अरब साल पहले मंगल की सतह रहने लायक थी।
Ago, being a habitable planet.
रोवर जेजेरो क्रेटर नाम के इलाके की खोजबीन कर रहा है। अरबों साल पहले यहाँ एक बड़ी झील हुआ करती थी। आपको साफ तौर पर इसमें एक नदी मिलती दिख रही होगी। अगर हम जूम इन करें तो ये रंगीन जगह दिखाती है कि नदी झील से कहाँ मिलती थी। गाढ़ा कीचड़ जमा होकर यहाँ डेल्टा बना। रोवर यहाँ इस क्रेटर यानी गड्ढे पर ही उतरा था। डेल्टा के बेस तक पहुंचने के लिए इसने एक साल से ज्यादा समय तक 11 किलोमीटर यात्रा की। अब टॉप पर पहुंचने के लिए इसे 40 मीटर की चढ़ाई करनी है।
सोचिए अगर हमें सबूत मिल जाते कि वहाँ किसी तरह का सूक्ष्म जीवन हुआ करता था तो ये बहुत बड़ी बात होगी, ये शानदार होगा। इसलिए उसे ढूंढने का अवसर मिलना और उसे धरती पर वापस लाना और हमने जो देखा उस सब के बारे में इतिहास की किताबों में लिखा जाएगा।
आज ये लाल ग्रह सूखा और धूल भरा है, लेकिन आने वाले छह महीनों तक डेल्टा की खोजबीन करने से हमें इसके अतीत के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा और आखिरकार इस सवाल का जवाब भी मिल सकेगा कि क्या कभी मंगल ग्रह पर जीवन हुआ करता था।